Hey guys, welcome back to the video दोस्तों इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे Top by Best Value for Money Smartphones के बारे में Under Rs. 20,000 अगर आपका बैट इस टाइम पर 15 से 20 सेर के प्रैस सेगमेंट में स्टेंड करता है और आपको फिलाल Value for Money Perfect Smartphone बाय करना है जो आपकी priorities को fulfill कर सके तो वीडियो के साथ बने रहे इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक better idea मिल जाएगा So बने रहे बट गैस सेर आप एक चुटा सा काम कर सकते हो इस चनल को subscribe करके क्योंकि ये एक दम फिरी है So please कहले लीजेगा चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो बात करते हैं पहले स्मार्टपून की जो मेरी रिष्ट मां आता है Motorola की तरब से Moto G73 5G ये अभी recently launch किया गया है 8GB प्लस 128GB बेस प्रेंट से आता है और इसके अंदर 6.5 इंच का Full HD प्लस आई-पेस डिस्प्ले दिया गया है विद मैट प्नेस इसकी अलाबा ड्वाल कैमरास दी गया है प्रामरी लेंस 50MP का मलेगा साथ मैं 8 का अल्टर वार्ट प्लस डेप्थ प्लस माइक्रो तीनों का काम करता है फ्रेंट साड मैं 16MP की फ्रेंट फेसंग से लफी ती गया है इसके रियर कैमरे से काफी पावर एफिसंट है एक्चुली देखा जाए तो ये डामेंसिटी 920 से slightly downgrade किया गया है विकोज डामेंसिटी 920 2.5 GHz पर clocked है जबकि 930 2.2 GHz पर है और स्कोर में भी काफी बड़ा डिप्रेंस है 4,30,000 के करीबन अंतुद स्कोर निकालता है ये snapdragon 695 और डामेंसिटी 920 दोनों के बीच में पबम करता है तो प्रैस के साब से gaming experience आपको अच्चा का समलेगा इसमें Android 13 out of the box दिया गया है चोकि my UX यानि की stock Android पर बेज़ड है इस पुन में 5000 mH की बेंटरी दी गई है जोकि 33 बोट की फार्ट चर्चिंग को सपोर्ट करता है बाकि इसमें IP52 की रेटिंग 3.5 mm jack और dual stereo speakers मिल जाते हैं तो तो ये 8GB RAM Plus 128GB storage के साथ आता है जिसकी प्रैस है 16.9 17,000 रुपे में definitely check out कर सकते हो तो तो next smartphone आता है Samsung की तरब से Samsung Galaxy A14 5G अगर आप Samsung के लवर्स हो आपको Samsung का ही smartphone purchase करना है तो इस phone को definitely grab कर सकते हो ये आपको premium feel कराएगा in fact ऐसा design Samsung ने अपनी full accept S series के अंदर ओपर किया है तो ये सस्ता बिलको नहीं लगता है features भी आपको decent type के मिलते हैं 4GB Plus 60, 4GB Base Prince ये आता है इसके अंदर 6.6 inch का full HD plus IPS display दिया गया है with drop notch ये 90Hz के past represent rate को support करता है और इसमें side mounted fingerprint scanner दिया गया है display quality आपको press के साबसे tik-tak मिल जाती है rear side में polycarbonia design दिया गया है with texture finish इसके अलाबा triple cameras मिल जाएंगे primary lens 50 megapixel का दिया गया है साथ में 22 megapixel की depth और micro lens मिलेंगे इसमें ultra wide नहीं मिलता है front side में 13 megapixel की front facing style पी दी गया है इसके rear और front दोनों ही camera से 1080p 30fps पर video record कर सकते हो तो इससे आपको camera quality अच्छी कासी मिलेगी इस phone में performance दिया गया है Samsung के खुद का Exynos 1330 चोकि एक 5G capable chipset है और ये only 5NM fabrication पर आता है काफी ज़्यादा power efficient है आपको ये लंपा battery विकप देगा ये snapdragon 695 के लगबग बरावर है 4 lakh के करीबन अंतुद उसकोर निकालता है यानि की gaming भी आप यहां से price की according अच्छी कासी कर सकते हो इसमें android 13 out of the box मिलेगा चोकि 1UI 5.0 core version पर build है इस पुर्ण में 5000 mh की battery मिल जाएगी चोकि 15 watt की part charging को support करता है बट charger आपको box में नहीं मिलेगा बाग इसमें 3.5 mm jack और single speaker दिया गया है तो तो ये 4GB RAM प्लस 64GB storage के साथ आता है जिसकी price है फिलाल 16,499 साड़े 16,000 रुपए मैं definitely grab कर सकते हो दोस्तो नेक्स्ट स्मार्टपोन आता है OnePlus की तरप से OnePlus Nord CE3 Lite 5G दोस्तो ये Realme 10 Pro 5G से काफी ज़्यादा इंस्पार्ड है design से मिलता है minor difference दिया गया है मैं आपको पहली बता देता हूँ अगर आपको स्रिफ OnePlus की brand value चाहिए तो ही आप इस phone को consider करिए otherwise इससे better options आपको मिल जाएंगे 8GB प्लस 128GB बेस प्रियांट से आता है इस phone में 6.72 इंच का Full HD प्लस IPS डिस्पली दिया गया है with center punch wall 128 के past refresh rate को support करता है और इसमें side mounted fingerprint scanner मिल जाएगा ये HDR10 को support नहीं करता है स्रिफ 8 bit का panel है और YouTube पर आप 4K वीडियो भी नहीं देख सकते मतलब display decent दिया गया है रियर side में polycarbonate region मिलता है with glossyness बट ये आपको glass feel कराएगा region आपको काफी अच्चा मिल जाता है no doubt इसके अलाबा again triple cameras दी गया है primary lens 108 megapixel का मलेगा Samsung के HM6 sensor के साथ साथ में 22 megapixel के depth और micro lens मिल जाएंगे इसमें भी ultraward नहीं मिलता है front side में 16 megapixel की front facing cell पी दी गया है इसके रियर और front दोनों camera से 1080p 30fps पर video record कर सकते हो suddenly 4K support ये नहीं करता है camera quality decent मिलती है इसमें performance दिया गया है callcom snapdragon 695 चोकि already 5G support करता है again 6NM पर आता है gaming अच्छी कासी कर सकते हो इसमें android 13 out of the box दिया गया है चोकि oxygen OS 13.1 पर built है इस पुन में 5000 mh की battery मिल जाएगी चोकि 67 watt की fast charging को support करता है but in the box आपको 80 watt का charger मिलेगा इसमें 3.5 mm jack dual stereo speakers और 8 GB तक virtually RAM को भी expand कर सकते हो तो ये 8 GB RAM plus 128 GB storage के साथ आता है जिसकी price है 19,59 20 या रोपे में definitely check out कर सकते हो तो तो next smartphone आता है Realme की तरप से Realme Narjo 50 Pro 5G ये इस budget में Realme का best value for money phone है आपको Realme का phone buy करना है तो इसको check out कर सकते हो 6 GB plus 128 GB base brand से आता है इसके अंदर 6.4 inch का Full HD plus Super AMOLED डिस्पले दिया गया है विद इंसाट पंच ओल 98 के past refresh rate को support करता है डिस्पले पर Gorilla Glass 3 की protection HDR10 का support और अंडर डिस्पले fingerprint scanner भी मिल जाता है डिस्पले टॉप क्लास दिया गया है रियर साड में polycarpune डिजन मिलता है विद लाइनिंग टेक्चर पनिस और इसमें भी अगें ट्रपल केमरास मिल जाएंगे primary lens 48 megapixel का दिया गया है साथ में 8 का ultra wide और 2 का micro lens मिलेगा front side में 16 megapixel की front facing cell पी ती गया है इसके रियर केमरे से 4K 30FES पर video record कर सकते हो camera quality best मिल जाएगी इसमें performance दिया गया है media tech time intensity 920 जो कि dual 5G supported है और 6NM पर आता है gaming आप यहां से जबर दस्त कर सकते हो gaming experience आपको top notch मिलेगा इसमें android 12 out of the box दिया गया है जो कि real में UI 3.0 पर built है इस phone में 5000 mAh की battery मिलेगी जो कि 33W की far charging को support करता है बाग इसमें 3.5 mm jack liquid cooling और dual stereo speakers मिल जाएंगे तो तो यह 6GB RAM plus 128GB storage के साथ आता है और इसकी price है फिलाल 16.9 वैसे भी यह 15 से 20 air के बीच में fluctuate होता रहता है तो तो finally next और last smartphone आता है IQ की तरब से IQ Z7 5G यह recently launch किया गया है और यह under 20,000 के segment में the best all-rounder phone है 6GB plus 128GB base parent से आता है और इसमें 6.38 इंच का full HD plus emulator display दिया गया है with drop notch 98 के past refresh rate को support करेगा इसमें HDR 10 plus का support और under display fingerprint scanner भी मिल जाएगा display अगें top class मिलेगा rear side में polycarbonate design दिया गया है with glossy finish इसकी अलाबा dual cameras मिलेंगे primary lens 64 megapixel का दिया गया है with OIS साथ में 2 का depth lens मिलता है इसमें ultra ward नहीं मिलेगा front side में 16 megapixel की front facing selfie दिया गया है इसके rear camera से 4K 30 fps पर video record कर सकते हो camera quality यहाँ पर आपको best मिल जाएगी no doubt और video record करते टाइम OIS अच्छे से walk भी करता है तो video experience भी आपको बहतरीन मिलेगा इसमें पबमस दिया गया है media tech time in city 920 इसमें android 13 out of the box मिलेगा चोकि front touch OS 13 पर built है इस phone में 4500 mAh की battery दी गया है चोकि 44 watt की fart charging को support करता है बाग इसमें IP54 की rating 3.5 mm jack, single speaker और 8 GB तक RAM को भी expand कर सकते हो तो तो यह 6 GB RAM plus 128 GB storage के साथ आता है जिसकी price है 18999 19 रुपए में definitely grab कर सकते हो तो कैसे यह थे top smartphones under 20,000 वीडियो आपको पसंद आयोगी अगर पसंद आयो लाइक करके चनल को subscribe भी कर लिजेगा मैं मिल दहूँ आपको next वीडियो में तब तक के लिए take care